बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम है आदिल हुसैन और Knowledge-Hive Science College के इस एजुकेशनल चैनल के ऊपर मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। तो हमने लास्ट टाइम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर जस्ट इसका इंट्रोडक्शन देखा था, तो आज हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के सेकंड टॉपिक की तरफ जा रहे हैं और इस टॉपिक का नाम क्या है हमारे पास, Oxidation Number या ऑक्सीडेशन स्टेट। तो देखिए ज़रा हमारे पास जो Oxidation Number या ऑक्सीडेशन स्टेट है क्या। Oxidation Number हमारे पास बच्चों होता क्या है, कोई भी आपके पास एक मॉलिक्यूल है या एक आयन है और इसके अंदर जो एटम्स के ऊपर जो अपेरेंट चार्ज होता है उसको हम उसका Oxidation Number या ऑक्सीडेशन स्टेट कहते हैं। देखिए आपके पास दो word Oxidation Number oxidation state है सेम, लेकिन आपको जो पेपर के अंदर सवाल पूछ लेते हैं वो चेंज कर देते हैं। आपने फॉर एग्जांपल आपने पढ़ा Oxidation Number, लेकिन पेपर में आ गया ऑक्सीडेशन स्टेट, बच्चे कहते हैं पता नहीं किधर लिखा हुआ। तो आपके पास वर्ड सेम है, Oxidation Number और ऑक्सीडेशन स्टेट, ये एक ही वर्ड है। तो देखिए जरा आपके पास Oxidation Number या ऑक्सीडेशन स्टेट, इसकी डेफिनेशन क्या है, कहता है it is apparent charge. Apparent मतलब वाज़ेह चार्ज जो आपके पास जो किसी एटम के ऊपर है, of an element in a molecule और इन एन आयन। तो आपके पास कोई आयन है या मॉलिक्यूल है, इसके अंदर एटम्स हैं, देखिए ना एटम्स मिलते हैं मॉलिक्यूल बनता है, तो उसके ऊपर जो अपेरेंट चार्ज होगा उसको हम किसका नाम देते हैं, Oxidation Number या ऑक्सीडेशन स्टेट का नाम देते हैं। तो बच्चों देखो जो आपके पास Oxidation Number है या ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये आपके पास पॉजिटिव भी हो सकता है, ये नेगेटिव भी हो सकता है आपके पास, और ये जीरो भी हो सकता है। मीन तीनों पॉसिबिलिटीज़ हैं किधर आपके पास ऑक्सीडेशन स्टेट और Oxidation Number के ऊपर। देखो अभी मैं सिर्फ पढ़ा रहा हूँ ऑक्सीडेशन स्टेट, अभी मैं आपको कंपैरिजन भी बताऊंगा इसका वैलेंसी के साथ क्या कंपैरिजन है। तो, तो देखो जरा आपके पास अभी ऑक्सीजन स्टेट या Oxidation Number के इसको हम डिस्कस कर लें। तो ऑक्सीजन स्टेट हमने कहा किसी भी एक एटम के ऊपर जो कि मॉलिक्यूल या आयन के अंदर मौजूद है, उसके ऊपर जो अपेरेंट जो वाज़ेह चार्ज है उसको हम किसका नाम देते हैं, Oxidation Number या ऑक्सीडेशन स्टेट का नाम देते हैं। तो देखो हमारे पास जो एग्जाम्पल्स है Oxidation Number की, फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा हुआ है Oxidation Number of potassium, ये पोटाशियम यानी आपके पास उसका सिंबल के लिखा हुआ है, इसका जो Oxidation Number है वो क्या हमारे पास प्लस वन होता है। और आपके पास जो Oxidation Number है किसका, ऑक्सीजन का, उसके ऊपर जो आपके पास ऑक्सीजन स्टेट कह लें या Oxidation Number जो उसका कह लें वो क्या होता है हमारे पास माइनस टू। अब ये जो आपके पास ऑक्सीजन स्टेट्स हैं और नंबर्स हैं ये तो वैसे आपको ज़ुबानी ही याद होने चाहिए, क्योंकि जो नेक्स्ट हम टॉपिक करेंगे इसके अंदर वो आएगा इसके आपके पास जो ऑक्सीजन स्टेट्स है उसको निकालते कैसे हैं, ठीक है, उसको निकालना कैसे है उसके लिए आपको इन चीज़ों को याद करना पड़ेगा, अदरवाइज़ वो आपके पास वो जो Oxidation Number कैसे निकालते हैं किसी भी एलिमेंट को आप नहीं कर पाएंगे। तो इसी तरह आपके पास जो लास्ट आपके पास एग्जांपल आ रही है Oxidation Number की, वो क्या है, Oxidation Number of chlorine, वो क्या होती है हमारे पास माइनस वन होती है। और भी काफ़ी सारे हैं वो, बाकी सब जो आपके पास एलिमेंट्स आएंगे उनकी जो ऑक्सीजन स्टेट्स होंगी या ऑक्सीडेशन नंबर्स होंगे वो मैं आपको रूल्स के अंदर बताऊँगा, और रूल्स के अंदर हम एग्जाम्पल्स की भी डिस्कस करेंगे और कुछ मैं आपके पास एम सी क्यूज़ को भी डिस्कस करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि आपके पास जो, अ, एलिमेंट्स हैं उनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं, मतलब कुछ हाल हालात में वो कुछ चेंज होती हैं। फॉर एग्जांपल आपको मैं मिसाल दे दूं, आपके पास जो हाइड्रोजन है इसकी जो Oxidation Number या स्टेट है वो है प्लस वन, लेकिन मेटल हाइड्राइड्स के अंदर उनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो वेरी करती है, ठीक है, इसको हम वहाँ पर डिस्कस करेंगे। अब हम देखते हैं कि हमारे पास जो Oxidation Number है और जो वैलेंसी है इनके दरमियान क्या डिफरेंस है। अभी हमने देखा Oxidation Number क्या होता है, अब हम इसका Oxidation Number और वैलेंसी के दरमियान हम डिफरेंस को देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले Oxidation Number, इसकी वही definition, it is apparent charge of an atom of an Of an element in a molecule और an ion is called oxidation number और Oxidation state. और सेकंड आपके पास वैलेंसी क्या होती है बच्चों? वैलेंसी क्या होती है आपके पास? It is a combining capacity of an element with other element. एक एलिमेंट की दूसरे एलिमेंट के साथ जो मिलने की इस्ताद होती है उसको हम क्या कहते हैं? वैलेंसी कहते हैं। तो आपके हमने देखा जो Oxidation Number है ये क्या होता है, ये तो या तो आपके पास पॉजिटिव होता है, नेगेटिव भी होता है और जीरो भी होता है। ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया हुआ इसको। लेकिन देखो ज़रा जो Oxidation Number है ये वेरी करता है डिफरेंट कंपाउंड्स के अंदर। जिस मैं कह रहा हूँ ना, पॉजिटिव भी है, नेगेटिव भी है, जीरो वैल्यू भी होती है। तो डिफरेंट कंपाउंड्स के अंदर ये जो आपके पास Oxidation Number है एलिमेंट का वो वेरी करेगा। तो आपके पास जो नेक्स्ट पॉइंट इसमें लिखा हुआ क्या है, it may be different in different compounds. ये हर कंपाउंड्स के अंदर डिफरेंट होता है। और अभी हमने कहा था ये पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है और इसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो भी होती है हमारे पास। और एग्जाम्पल की बात करें, हमारे पास जो Oxidation Number है आयरन का in F E S O four, F E S O four के अंदर हमारे पास जो आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट है या Oxidation Number है वो क्या होता है हमारे पास प्लस टू होता है। देखिए हमारे पास जो ऑक्सीडेशन स्टेट है या Oxidation Number है, ये तो सिंपल सा था कि इसकी डेफिनेशन हमने देखी, इसके दो पॉइंट्स देख लिए, एग्जांपल देख लिए हमने। देखिए वैलेंसी हमने देखी सिर्फ इसकी डेफिनेशन। इधर हमने कहा था Oxidation Number के अंदर कि आपके पास जो Oxidation Number है ये डिफरेंट होता है इन डिफरेंट कंपाउंड्स, लेकिन जो वैलेंसी होती है हमेशा याद रखिएगा कि हर एक एलिमेंट की फिक्स्ड होती है, यानी valency of an element is usually fixed, ये हमेशा क्या होती है, फिक्स्ड होती है। इधर हमने कहा था it may have a positive, negative और जीरो वैल्यू, इसकी वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है या जीरो भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पर देखें it does not have positive और नेगेटिव साइन। हमेशा याद रखिएगा वैलेंसी के पास जो वैलेंसी आपके पास होती है इसके साथ कोई भी हम पॉजिटिव या नेगेटिव साइन कभी भी यूज़ नहीं करते। और एग्जाम्पल में देखें जिसमें लिखा होगा valency of iron in F E C L three, आपके पास F E C L three के अंदर जो आपके पास आयरन की वैलेंसी वो क्या है हमारे पास थ्री है, और F E C L two के अंदर हमारे पास जो आयरन की वैलेंसी वो हमारे पास टू लिखी हुई है। अब आपके जहन में ये सवाल आ रहा होगा, मैंने तो यहाँ पर लिखा हुआ है valency of an element usually fixed, element की वैलेंसी तो फिक्स होती है, मैंने यहाँ पर दो लिखी हुई है। तो बच्चों हमने एक वर्ड भी पढ़ा हुआ है वेरिएबल वैलेंसी, कुछ एलिमेंट्स की वेरिएबल वैलेंसीज भी होती हैं, लेकिन वेरिएबल वैलेंसीज हमेशा फिक्स्ड ही होंगी, वो चेंज नहीं होंगी। तो ये था हमारे पास कंपेरिजन था किसके दरमियान, Oxidation Number और वैलेंसी के दरमियान में। अभी हमने देखा था कि Oxidation Number होता क्या है और इसका वैलेंसी के साथ क्या कंपैरिजन है। अब हम देखेंगे कि Oxidation Number जो है आपके पास, इसको निकालने के क्या रूल्स हैं। पहले हम रूल्स को देखेंगे और रूल्स को हम देखते हुए फिर हम देखेंगे हमारे पास कोई भी कंपाउंड है उसका Oxidation Number. देखिए कंपाउंड आपको गिवन होगा, उसमें किसी भी एलिमेंट का ऑक्सीडेशन स्टेट या Oxidation Number कैसे निकालते हैं, इन रूल्स को पहले हम देखेंगे, फिर हम किसी भी कंपाउंड के ऊपर कैसे उसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं उसको हम देखते हैं। देखिए सबसे पहले जो हमारे पास रूल आ रहा है Oxidation Number, Number निकालने के लिए वो क्या है, सबसे पहले है Oxidation Number of all elements in free state is zero. तो जितने भी आपके पास एलिमेंट्स हैं जो कि फ्री स्टेट में पाए जाते हैं उनका जो ऑक्सीडेशन स्टेट या Oxidation Number होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास जो हाइड्रोजन गैस है, एच टू गैस, इसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट वो क्या है हमारे पास जीरो है। सोडियम इन फ्री फॉर्म उसका भी ऑक्सीडेशन स्टेट हमारे पास जीरो है, मैग्नीशियम का भी जीरो है, वगैरह वगैरह। हमारे पास जितने भी एलिमेंट्स होंगे जो कि फ्री फॉर्म में पाए जाएंगे, तो उनका जो Oxidation Number होगा या ऑक्सीडेशन स्टेट होगा वो क्या होगा हमारे पास, जीरो होगा। सेकंड जो इसके अंदर रूल आता है वो क्या आता है हमारे पास, Oxidation Number of an ion consisting of single element is the same as a charge on an ion. कि कोई भी आपके पास एक, एक ही एलिमेंट आपके पास और वो आयन ही है, मैं कहता हूँ, तो वो जो उस आयन के ऊपर जो चार्ज होगा वो ही उसकी क्या कहलाएगी, ऑक्सीडेशन स्टेट कहलाएगी। फॉर एग्जांपल देखिए ज़रा, हमारे पास जो Oxidation Number है या ऑक्सीडेशन स्टेट है के प्लस वन, यहाँ आपके पास कैल्शियम है टू प्लस। अब देखिए आपको ये आयन्स नज़र आ रहे हैं, एक ही एलिमेंट है, तो मैंने कहा कि आपके पास एक ही एलिमेंट है या आयन है, उसके ऊपर जो चार्ज होगा वही उसकी क्या कहलाएगी, ऑक्सीडेशन स्टेट कहलाएगी। तो देखिए सर आपके पास जो पोटाशियम है इसके ऊपर चार्ज क्या है हमारे पास, प्लस वन है, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी हमारे पास क्या है, प्लस वन। इसी तरह जो कैल्शियम है इसके ऊपर आपको चार्ज नजर आ रहा है प्लस टू, तो इसकी जो ऑक्सीजन स्टेट है वो भी क्या है हमारे पास, प्लस टू है। इसी तरह आपके पास जो एल्यूमिनियम है इसकी प्लस, प्लस थ्री है आपके पास, और जो ब्रोमीन है उसकी हमने क्या लिखी हुई है, माइनस वन लिखी हुई है। तो जितने भी आपके पास आयंस होंगे और आयंस के ऊपर जो आपको उनकी जो चार्ज नज़र आ रहा होगा तो वो चार्ज उसका क्या कहलाएगा, उसकी ऑक्सीजन स्टेट या Oxidation Number कहलाएगा। नेक्स्ट जो इसके अंदर पॉइंट आता है वो क्या आता है हमारे पास, देखो बच्चों ऑक्सीजन आपने देखा, ऑक्सीजन जो है आपके पास इसकी जो ऑक्सीजन स्टेट है मैं अगर बयान करूं वो माइनस टू होती है अमूमन, लेकिन कुछ कंपाउंड्स के अंदर जो ऑक्सीजन है वो माइनस टू के अंदर नहीं पाई जाती। फॉर एग्जांपल हमारे पास वो क्या आते हैं, पर ऑक्साइड्स आ जाते हैं और हमारे पास सुपर ऑक्साइड्स आ जाते हैं। अब ये जो हमारे पास कंपाउंड्स हैं ऑक्सीजन के पर ऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स, इसके अंदर जो ऑक्सीजन है इसकी जो ऑक्सीजन स्टेट है वो क्या होती है, वेरी करती है। फॉर एग्जाम्पल देखिए ज़रा बच्चों, हमारे पास जो पर ऑक्साइड्स हैं इनके अंदर जो ऑक्सीजन है इसकी जो ऑक्सीजन स्टेट होती है वो क्या होती है, माइनस वन। लेकिन जो आपके पास सुपर ऑक्साइड्स होते हैं, जितने भी हमारे पास सुपर ऑक्साइड्स होते हैं इनके अंदर जो आपके पास ऑक्सीजन की ऑक्सीजन स्टेट होती है वो क्या होती है हमारे पास, माइनस हाफ। क्या होती है हमारे पास, माइनस हाफ। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि आपके पास जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के बारे में ये तो प्रैक्टिकल भी पूछ लेते हैं जी, बताएं आपके पास जो ऑक्सीजन है ये तो माइनस टू की फॉर्म में पाई जाती है, क्या आया कि इस कोई और चार्ज के अंदर ये पाई जाती है? तो ये पर ऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स इनके अंदर जो आपके पास ऑक्सीजन है इसकी जो ऑक्सीजन स्टेट है वो क्या करती है, वेरी करती है। तो पर ऑक्साइड्स में माइनस वन और सुपर ऑक्साइड्स में माइनस हाफ होती है। देखिए मैं आप कुछ एग्जाम्पल्स लेता हूँ, मेरे पास एग्जाम्पल्स क्या है देखिए ज़रा। मेरे पास सबसे पहले आता है हाइड्रोजन परऑक्साइड। देखिए मैंने कहा पर ऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स, तो हाइड्रोजन परऑक्साइड आपके पास एच टू ओ टू, इसके अंदर जो आपके पास हाइड्रोजन है इसके जो Oxidation Number होता है वो कितना प्लस वन होता है। तो कितने हमारे पास हाइड्रोजन है, दो है, तो प्लस वन को हमने टू के साथ क्या कर दिया हुआ है, मल्टीप्लाई कर दिया हुआ। इसी तरह जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन इन पर ऑक्साइड्स, हमने कहा था ऑक्सीजन पर ऑक्साइड्स के अंदर इसकी ऑक्सीजन स्टेट क्या होती है, माइनस वन होती है। तो देखिए जरा हमारे पास ऑक्सीजन माइनस वन, तो लेकिन कितने ऑक्सीजन हमारे पास टू है, जिसको हमने इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया हुआ। ऐसे होल हम इस हाइड्रोजन परऑक्साइड को देखें तो इसके ऊपर जो चार्ज है वो क्या है, जीरो है। देखिए जरा आपके पास अगर मैं इस एच टू और ओ टू को लिखता हूँ तो ये आपके पास प्लस वन है, जब टू के साथ मल्टीप्लाई होगा आंसर क्या आएगा, प्लस टू। इस तरह माइनस वन है, टू के साथ मल्टीप्लाई होगा आंसर क्या आएगा हमारे पास, माइनस टू आएगा। तो प्लस टू माइनस टू आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो आपके पास होल के ऊपर हाइड्रोजन परऑक्साइड के ऊपर चार्ज क्या है, जीरो। बस दिखाने का मकसद ये था हाइड्रोजन परऑक्साइड आपको कि आपके पास जो ऑक्सीजन है इसके अंदर इसकी जो ऑक्सीजन स्टेट है वो क्या होती है, माइनस वन। इसी तरह देखिए हमारे पास पोटाशियम सुपर ऑक्साइड, के ओ टू, इसके अंदर भी ऑक्सीजन है और इसके अंदर जो ऑक्सीजन है और ऑक्सीजन के ऊपर जो ऑक्सीजन स्टेट है चार्ज वो भी क्या है, वेरी है। यानी यहाँ पर परऑक्साइड में था माइनस वन और सुपर ऑक्साइड में आ रहा है वो माइनस हाफ। क्या आ रहा है हमारे पास, माइनस हाफ। देखिए जरा आप पोटाशियम जो है इसके ऊपर अभी हमने कहा इसके ऑक्सीजन स्टेट अभी, अभी हमने रिसेंटली देखी थी क्या है, प्लस वन, लेकिन जो ऑक्सीजन है इन सुपर ऑक्साइड मैंने कहा था वो क्या आती है हमारे पास, इसके ऊपर ऑक्सीजन स्टेट माइनस हाफ होती है। तो हमारे पास अगर ऑक्सीजन के ऊपर ऑक्सीजन स्टेट माइनस हाफ है तो हमारे पास ऑक्सीजन कितनी है, टू है, तो ये आपके पास टू आ गया। देखिए जरा अब ये टू टू से कैंसिल हो जाएगा, आंसर क्या आएगा आपके पास माइनस वन, ये माइनस वन और ये प्लस वन। अगर आप इसको कंबाइन करेंगे तो ओवरऑल आपके पास जो मॉलिक्यूल होगा वो क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। तो बताने का मकसद ये है कि इन के ओ टू जो आपके पास ऑक्सीजन है इसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो क्या होती है, माइनस हाफ होती है। नेक्स्ट देखिए हमारे पास जो oxidation number is the algebraic sum of all elements in a neutral molecule. बच्चों ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये पॉइंट अगर आप याद रखेंगे तो आपको जो नेक्स्ट हमने ऑक्सीडेशन स्टेट्स निकालनी है उसके बारे में बड़ा हेल्प करेगा। देखिए फॉर एग्जांपल कहता है हमारे पास एक मॉलिक्यूल है, ये एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है और मैंने ये जीरो लिखा हुआ, मतलब इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है। जब कोई चार्ज नहीं है तो इसके कहने का मकसद क्या है, कहता है आपके पास जो अगर कोई न्यूट्रल मॉलिक्यूल है तो इसके अंदर जितने भी आपको एलिमेंट्स नजर आ रहे हैं सबके आपके पास जो ऑक्सीडेशन स्टेट्स होगी उसको आपने अलजेब्रिक सम प्लस करना है और आपके पास रिजल्टिंग क्या आएगा, उसका चार्ज आएगा। आप देखिए जरा आपके पास जो के एम एन ओ फोर है इसके अंदर जो पोटाशियम है इसके ऊपर चार्ज क्या है, प्लस वन, जो मैंगनीज है इसके ऊपर चार्ज है प्लस सेवन और जो आपके पास ऑक्सीजन है इसके ऊपर चार्ज माइनस टू है। अब देखो ये यहाँ पर परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड की फॉर्म में नहीं है। तो अब आपके पास अलजेब्रिक सम इसका क्या है, देखिए वन प्लस, अब ये वन किसका है, प्लस वन यानी ये पोटाशियम का है। अब ये मैंगनीज का क्या है, प्लस सेवन, ये मैंने प्लस सेवन लिखा हुआ। अब देखिए फोर जो फोर को जब आप टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे आंसर क्या आएगा एट, लेकिन ये साथ में क्या है हमारे पास माइनस है, तो ये माइनस भी साथ आएगा, minus eight is equal to zero. तो देखो वन प्लस सेवन ये एट हो गया, प्लस एट और माइनस एट, आंसर क्या आएगा हमारे पास जीरो। दूसरा कहने का मकसद ये है कि अगर आपके पास कोई भी न्यूट्रल मॉलिक्यूल है और न्यूट्रल मॉलिक्यूल के ऊपर, वैसे नेक्स्ट रूल इसी के ऊपर है, न्यूट्रल जो आपके पास मॉलिक्यूल्स होता है इसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं सब के ऑक्सीजन स्टेट्स को जब आप सम करेंगे, अलजेब्रिक सम होगा, तो वो आपको बताएगा कि आपके पास जो भी मॉलिक्यूल है तो वो न्यूट्रल मॉलिक्यूल है और उसका जो ऑक्सीजन स्टेट है वो क्या है हमारे पास, और इन, इनके अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं सबका आप अलजेब्रिक सम किसका, उनकी ऑक्सीजन स्टेट्स का निकाल सकते हैं। सेकंड देखिए हमारे पास कहते हैं इन आइंस, अब आयन की बात करने लगे हैं, पहले उसने बात की थी न्यूट्रल मॉलिक्यूल की जिनके ऊपर कोई चार्ज नहीं था, के एम एन ओ फोर इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है। सेकंड आपके पास आ रहा है इन आइंस, आइंस की बात करने जा रहे हैं, कहते हैं in ions the algebraic sum of oxidation number equals the charge on ion. अब आपके पास एक चार्ज देखिए जरा, आपके पास सल्फर डाइऑक्साइड है, अब इसके ऊपर चार्ज क्या है, अब ये आयन की फॉर्म है, इसके ऊपर चार्ज क्या है हमारे पास माइनस टू है। तो अब इस माइनस टू का मतलब क्या है, जब आप क्या करेंगे, ये आप देखें आप, आपके सामने सल्फर की ऑक्सीजन स्टेट नजर आ रही होगी, प्लस सिक्स लिखी हुई है, ऑक्सीजन की आपके सामने माइनस टू लिखी हुई है और आपके पास ऑक्सीजन कितने हैं, दो हैं, उसको हमने टू के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। लेकिन इस माइनस टू यानी टू का क्या मतलब है, इसका क्या मकसद है? देखिए बच्चों, यहाँ पर हमने देखा था कि न्यूट्रल मॉलिक्यूल है और न्यूट्रल मॉलिक्यूल के अंदर आपने क्या किया था, सिर्फ इन एलिमेंट्स के Oxidation States को आपने सम किया था और आपके पास जो सम है वो तो जीरो के बराबर आ रहा है। वो जीरो हमने क्यों लिखा? क्योंकि इस न्यूट्रल मॉलिक्यूल पर, न्यूट्रल मॉलिक्यूल के ऊपर कोई चार्ज नहीं है। क्या आपको प्लस के ऊपर प्लस नज़र आ रहा होगा या नेगेटिव साइन कोई नज़र आ रहा है? कुछ भी नज़र नहीं आ रहा हमें, मतलब इसके ऊपर आपके पास कोई साइन नहीं है, मतलब न्यूट्रल मॉलिक्यूल है तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल की हमने यहाँ पर जीरो लिखा हुआ है, तो यहाँ पर इज इक्वल टू हमने क्या लिख दिया, जीरो लिख दिया। लेकिन अगर आपके पास आयन की फॉर्म में कोई भी आ जाता है मॉलिक्यूल, तो उसके अंदर आपने क्या करना होता है, ये आपने Oxidation States तो लिखनी ही लिखनी होती हैं, तो उस आयन के ऊपर जो चार्ज होता है उसको आपने क्या करना होता है, इज इक्वल टू के बाद लिखना होता है। यानी यहाँ पर न्यूट्रल मॉलिक्यूल के ऊपर यहाँ पर देखा आपने ना प्लस के अंदर कोई चार्ज है ना नेगेटिव के अंदर कोई है, लेकिन यहाँ पर आपके पास माइनस टू आ रहा है तो आपने is equal to minus two लिख देना होता है। तो आयंस के अंदर हमेशा आपने याद रखना है कि कोई भी आपके पास आयन हो उसके ऊपर जो भी चार्ज होगा उसको आपने इक्वल के साइन के बाद लास्ट में लिख देना है, ठीक है। और लास्ट हमारे पास पॉइंट क्या आता है, कहता है in ionic substance more electronegative element. आपके पास कोई भी, अ, मॉलिक्यूल आ जाता है, पहले आपने देखना है उस मॉलिक्यूल के अंदर, उस मॉलिक्यूल के अंदर आपके पास मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कौन सा है। देखो फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ, यहाँ पर एक मिसाल दी हुई है ओ एफ टू, तो मुझे बताएं फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है या ऑक्सीजन की? वैसे तो फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा है, पीरियोडिक टेबल में सबसे हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है फ्लोरीन, जिसकी आपके पास इलेक्ट्रोनेगेटिव फोर होती है। तो जो आपके पास ऑक्सीजन इसकी थ्री पॉइंट फाइव होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो आपके पास यहाँ पर ओ एफ टू के अंदर फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा। तो कहता है जिस एलिमेंट की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा होगी उसकी जो Oxidation Number या Oxidation State होगी वो किसमें होगी, नेगेटिव के अंदर होगी, ठीक है। हमेशा आपने इसको याद रखना है। और आपसे कोई मिसाल पूछ ले इस लास्ट पॉइंट के हवाले से, तो आपने मिसाल क्या देनी है, ओ एफ टू। तो ओ एफ टू जो है आपके पास मॉलिक्यूल, इसके अंदर जो आपके पास फ्लोरीन है इसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है चूँकि ज़्यादा होने की वजह से इसके ऊपर जो चार्ज है इसकी जो Oxidation State है वो क्या होती है, माइनस के अंदर होती है, ठीक है। इसको आपने याद करना है। तो अब जब आप ये रूल्स को देख लेंगे, रूल्स को याद कर लेंगे, रूल्स को अपने ज़हन में इसको संभालेंगे, तो उसके बाद ही आप क्या करेंगे, Oxidation State को निकालना सीखेंगे। जिसको ये रूल्स पता चल जाएंगे, जो समझ जाएगा इन रूल्स को। और ये नहीं है कि सिर्फ हमने रूल्स को देखा और हमने कोई भी हमारे पास कंपाउंड आ गया और कंपाउंड आने के बाद हमने क्या किया, उसको पकड़ा और उसके Oxidation State निकालनी शुरू कर दी, ऐसा नहीं है। उनसे पहले देखो फॉर एग्जांपल मैं अगर इसकी बात करता हूँ ना के एम एन ओ फोर की, तो इसके अंदर भी देखो बच्चों आपके पास बाकी एलिमेंट्स भी हैं। फॉर एग्जांपल वो कहता है मैंगनीज की आप Oxidation States निकालो, तो बाकी जो आपके पास एलिमेंट है उनकी आपको Oxidation States पता होनी चाहिए। तो आपने Oxidation States को भी याद करना है और उस याद करने के बाद फिर आपने इन रूल्स को भी देखना है। जब ये इन सब चीज़ों को आप समझ जाएंगे फिर आप Oxidation States को ईजिली निकाल पाएंगे। Oxidation States हमने देखा, इसको हमने वैलेंसी के साथ कंपैरिजन किया और हमने फिर नेक्स्ट इसके रूल्स देखे हैं कि हम Oxidation States को कैसे निकालते हैं। अब हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इंशाल्लाह कुछ कंपाउंड्स के लेके आएंगे, उन कंपाउंड्स में से कुछ एलिमेंट्स की Oxidation States कैसे निकालते हैं उसको हम स्टडी करेंगे। अभी तक के लिए इतना ही काफ़ी है आपके लिए। इसको आपने अच्छे से पढ़ना है और जब तक आप रूल्स को नहीं पढ़ेंगे तो आपके पास जो नेक्स्ट लेक्चर है वो आपको अब फिर समझ नहीं आएगा। तो अभी तक के लिए फिर इतना ही है। अल्लाह हाफिज़।